नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपनी चैनल stocks education में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Inventure Growth and Securities Limited. Quarter का रिजल्ट काफ़ी शानदार आया, उसके बाद भी इस कंपनी में गिरावट आपको देखने को मिल रहा है। ऐसा क्यों? जो लोग इस कंपनी को ऊपर बाई कर रखे हैं उन्हें क्या करना चाहिए, सब कुछ डिटेल में बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। जो लोग भी इस कंपनी को बाई करना चाहते हैं उन्हें किस प्राइस पे बाई करना चाहिए, दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहें, कोई भी पार्ट मिस ना करें, क्योंकि हम सारे टॉपिक को कवर करेंगे। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। तो देखते हैं इस कंपनी का डिटेल क्या बनता है। दोस्तों सबसे पहले अगर इस कंपनी के 52 वीक लो की बात करें तो एक रुपये तिरपन पैसे कंपनी ने अपना हाई बनाया छः रुपये छिहत्तर पैसे का, और अभी यह कंपनी चल रहा है चार रुपये अट्ठासी पैसे। जबकि अगर इस कंपनी के इंट्रेंसिक वैल्यू की बात करें तो चार रुपये बयासी पैसे का लेवल आपको देखने को मिल जाएगा। कंपनी फंडामेंटली स्ट्रांग है, लेकिन कंपनी के कुछ वीक पॉइंट भी हैं। आप देखेंगे इस कंपनी का प्रमोटर्स होल्डिंग जो कि 27.6% का आपको डिटेल दिखा देगा। कंपनी का अगर फ्री कैश फ्लो की बात करें तो 0.51 करोड़ का इस कंपनी के पास फ्री कैश फ्लो है, जबकि डेप्ट की बात करते हैं तो 34.4 करोड़ का डिटेल आपको देखने को मिलता है। तो देखते हैं इस कंपनी का और डिटेल क्या बनता है। दोस्तों अगर इस कंपनी के डेली चार्ट पे हम डिटेल देखें तो आप देखेंगे यह कंपनी यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस किया था, यानी कि यहाँ पे यह कंपनी कंसोलिडेट करने की कोशिश कर रहा था रिजल्ट के पहले। रिजल्ट जब अच्छा आया तो इस कंपनी में गिरावट आया इसलिए क्योंकि उस टाइम मार्केट काफ़ी बुरी तरीके से करेक्ट हो रहा था और साथ के साथ यह कंपनी काफ़ी ऊपर तक निकल भी चुका था। तो ये दो रीजन इस कंपनी को थोड़ी सी नीचे दबाने की कोशिश कर रहे हैं। तो दोस्तों जल्दी इस कंपनी में आपको अगेन बाउंस बैक होता हुआ दिख जाएगा। जिन लोगों ने लॉन्ग टर्म के लिए बाई किया वो कंटिन्यू कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म वाले चाहें तो चार रुपए पे अपना स्टॉप लॉस लगाकर इस कंपनी को आगे के लिए कंटिन्यू कर सकते हैं, क्योंकि इस कंपनी का जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है वो चार रुपए के पास का बनता है। जो बाई करना चाह रहे हैं वो चाहे तो लॉन्ग टर्म के लिए इस कंपनी को करंट प्राइस पे भी बाई करके चल सकते हैं। उन्हें बस इतना करना है कि तो अपना स्टॉप लॉस फिक्स करके चले, यानी कि जैसे ही यह कंपनी चार रुपये पे जाता है अगर उसके नीचे जाने की कोशिश करता है तो आपको एग्जिट भी करना है, इस बात का जरूर ध्यान रखें। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.